नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों के लिए एक नई प्रॉपर्टी लेकर आया हूँ। एक यूनिट है मकान की, रो हाउस कह लीजिए या सिंगल मकान कह लीजिए, केवल एक ही मकान है और इसकी लोकेशन है Gomti Nagar विस्तार में एमिटी ग्रीन्स कॉलोनी के पहले Amity University के पास में ये प्रॉपर्टी है। तो ये एक मकान है, सामने आप देख सकते हैं, ये सामने का फ्रंट एलिवेशन है और इसके बगल में एक मकान और है जो अभी कंप्लीट नहीं है, एक ही मकान यहाँ पर है। सामने आप देख सकते हैं मेन रोड है और ये एंट्रेंस है मकान का। यहाँ से मैं आपको लेके चलता हूँ। एक ये बाईं तरफ दरवाज़ा दिया हुआ है और एक ये सामने दरवाज़ा दिया हुआ है। दाहिने तरफ आप सीढ़ियाँ देख सकते हैं। अंदर एंट्री करते हुए आप जब पहुँचेंगे तो दाहिने तरफ आपके किचन है और बाईं तरफ ये डाइनिंग स्पेस है और फिर बाईं तरफ आपको एक यहाँ पर काफ़ी अच्छा स्पेस मिल जाएगा आपका ड्राइंग रूम के लिए। ये ड्राइंग रूम है, यहाँ पर भी एक दरवाज़ा और दो खिड़कियाँ दी हुई हैं। बाईं तरफ से आप यहाँ अंदर आ सकते हैं, घर के अंदर आ सकते हैं सीधे। ये काफ़ी स्पेस यहाँ पर दिया हुआ है और काफ़ी ये ओपन एरिया है, खुला खुला है। अभी दिन का समय है, देख सकते हैं कोई लाइट वगैरह यहाँ पर नहीं यूज की गई है, कोई भी लाइट नहीं जल रही है। ऊपर भी फॉल सीलिंग वगैरह की गई है, नीचे पूरा टाइल्स का काम है, सारा कुछ ब्रांडेड यहाँ पर टाइल्स वगैरह लगाया गया है। बाकी एक ये कॉमन वॉशरूम है, आप देख सकते हैं, जो कमरे के साथ में अटैच है। दो बेडरूम का ये घर है, टू BHK है। modular kitchen यहाँ पर आपको बना बनाया मिलेगा, इंस्टॉल किया हुआ पूरा ये किचन है। यहाँ पर आप देख सकते हैं। बाहर की तरफ यहाँ पर एग्जॉस्ट फैन लगाने के लिए, चिमनी लगाने के लिए भी स्पेस दिया हुआ है। बर्तन वगैरह धोने के लिए ये स्पेस आपके है और यहाँ पर ऊपर खुला हुआ भी है, जिससे आपको हवा पानी आसानी से मिलता रहे। एक ये स्पेस है खुला है, एक और स्पेस है, दो जगह घर में वेंटिलेशन के लिए ऊपर जाल दिया गया है। और modular kitchen की बात करें तो ये काफ़ी अच्छा और ब्रांडेड क्वालिटी का सारा इसमें काम किया गया है। सीढ़ियाँ ये हैं, यहाँ पर कांच की रेलिंग दी गई है। और मकान की अगर बात करें तो ये मकान टोटल 1000 स्क्वायर फीट में बना हुआ है। टू BHK का मकान है, दो बेडरूम है, दो बाथरूम है, एक ड्राइंग रूम है, एक किचन है। ये मास्टर बेडरूम है, इसमें आपको अटैच बाथरूम मिलेगा। ये देख सकते हैं, ये बाथरूम अटैच है। और सारा यहाँ पर वॉशरूम जो है, बाथरूम वगैरह है, वॉल माउंटेड वाला इसमें यूज किया गया है। सीट वगैरह इसमें हैंग हो जाएगी आपके दीवार में ही और ऊपर फॉल सीलिंग वगैरह की हुई है बाथरूम के अंदर भी। ये बगल में एक आंगन स्पेस दिया हुआ है, यहाँ पर आप वेंटिलेशन के लिए इसको खोल सकते हैं या वॉशिंग मशीन वगैरह आपको अगर यहाँ रखनी है तो वो रख सकते हैं। इसके बगल में दूसरा बेडरूम है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। वो बेडरूम भी बाथरूम से अटैच है। ये बाहर देखेंगे काफ़ी स्पेस यहाँ पर है। और दूसरा बेडरूम जो है वो भी बाथरूम से अटैच है, जो कॉमन बाथरूम है उससे अटैच है। ये दूसरा बेडरूम है, यहाँ पर आप देखेंगे इसमें भी काफ़ी स्पेस दिया हुआ है।
दस बाई पंद्रह का ये कमरा है और यहाँ पर पेंट वगैरह है, जो टाइल्स वगैरह है या लकड़ी है, वो सभी कुछ एक नंबर का मटेरियल यूज किया हुआ है। आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में चेक कर सकते हैं कौन सा यहाँ पर टाइल्स लगा है, कौन सा सरिया लगा है, कौन सी पुट्टी लगी है, कौन सा मटेरियल यहाँ पर यूज किया हुआ है। वॉल माउंट वाला ये भी वॉशरूम पूरा बनाया गया है, पूरा इसमें वॉल माउंट रहेगा। तो जो सीट वगैरह है या बेसिन वगैरह है वो सब काफ़ी प्रीमियम क्वालिटी का सामान यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा। जैसे कि फाइव स्टार होटल में बाथरूम वगैरह होते हैं, उस तरीके का बाथरूम यहाँ पर आपको मिलने वाला है। तो मकान की अगर आप कीमत की बात करें तो मकान की कीमत मात्र अट्ठावन लाख रुपए रखी गई है और ये अट्ठावन लाख रुपए में आपको मकान मिल जाएगा। नगर निगम के अंदर ये प्रॉपर्टी है। तो इस मकान की और जानकारी के लिए या विजिट के लिए आप मुझे मेरे नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। मिलते हैं आपसे किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।